कुछ भी तो नहीं करना, ना टाइल पे नाते, ना खाना कठा करते, ना तड़का लगा के खाना बनाते, ना सोने का कोछ गाना, किसी के साथ साधी कर लो, किसी के साथ रहे लो, कहीं सोजाओ, मोज तो इनकी हमें क्या बना दिया आपने सारे के सारे जहानवर बगवान के पास जा पहुँचे बड़ी काम की बात है और क्या शिकायक लगाई कि बगवान जी हमें भी क्यों बना दिया ना हमारे पास घार है ना पहले वो कपड़े ना हमारा को रिष्टेदार ना हमारा को खाने का प्रबंद ना हमारी इंटरेन्मेंट का पीजा भीजा कुछ नहीं बनाते मारे लिए दर्ती वाले सारे के सारे जानवर और पक्सी शिकायद करने लग रहे कोई छिकाना नहीं है वरा रात को कहा दाना है कहां पहुंचना है कुछ नहीं पता है उनकी शिकायद खतम हुई थी कि इतनी दिने में हाद भी पहुँच गए कि भगोन ये क्या कर दिया आपने इतना बुरा आल पैदा हुए नहीं कि ममी पापा ने पकड़े स्कूल बेज़ दिये और स्कूल बेज़ते ही सारे टीचर पीछे पढ़ ले कुखेर में भी देता फिर घर जाते हैं ममी पापा फिर पीछे होमवर कर ले फिर नोकरी करो फिर साधी करके किसी और को कमा की कीवाड खिलाओ फिर मुख बच्चों को पालो घर बनाओ कपड़ी सिलाओ शिर्डोव इतने सरे जजाण इनको देखो न पक्षियों को कुछ भी दो निकरना न टाइल पे नाते न खाना कठा करते न तड़का लगा के खाना बनाते न सोने का कोई ठीगाना किसी के साथ साधी कर लो किसी के साथ लेलो कहीं सोजाओ मोज तो इनकी हमें क्या बना दिया आपना हमारे साथ तो बहुत जाती किया आपना हम तो जंजट में डाल दिया पक्षि कहते हैं हमारे को कुछ ने दिया और इंसान कहता है हमारे जी को इतना बड़ा जजाल बना दिया पता है भगवार में क्या फैसला किया कि चलो भाई खत्म करो सारी राद अब यहां से यानि उपर गए वे थे हो मैं धर्ती पर बेजूँगा आपको दो रास्ते है एक रास्ता तो यह सीदा फिसल पड़ती यह तरह से नीचे पहुँच जाओ और दूसरा रास्ता है पहाडी जंगल और पत्थर और बुरी तरह से दुकी दाकी होगे मुझकल दे फिसल जाएगे तो मर जाओगे आइस्ता आइस्ता नीचे पहुच जोगे जितने भी जानवर थे और मेहनत के रास्ते से आए कटी परिश्रम करके आए दुर्गम रास्ते से आए वो सारे के सारे जानवर क्या बन गए इनसान और जितने भी इनसान इस तरह के थे जो शोट कट के चकर में रहते थे वो फिसल कर एकदम से नीचे पहुँच गए रहो सारे क्या बन गए जानवर तो समझ लेजिए आपको किसलिए दर्थी पर भेजा गया हमने मेहनत तो करनी ही है अगर मेहनत नहीं करी तो विल्कुल वैसे ही पसूब जाओगे जैसे तूसरे पसूब भूब रहे